यह लेनवो का है जो हम देख रहे हैं DC Jack लेनवो का लगा रखा है मैंने और यहां पर multimeter है तो हम जा रहे हैं इसके adapter ID को चक्त करने कि adapter ID सही है खराब है क्या है तो जैसे कि यह वाला job point देख रहे हैं यह आपका क्या positive हो गया 20 का 20 Volt आ रहा है इस पर यह इसका ग्राउंड हो गया और इस पर देखे वोल्टेज क्या आ रहा है 1.4 यह 1.4 आ रहा है इसका मत्तभी मेरा 90 वाट क्या ले रहा है अगर यहाँ कोई वोल्टेज नहीं आता तो फिर हम समझते कि हाँ खुछ में कुछ दिक्कत है यहाँ पर फिलाल 1.4 वोल्ट ले रहा है यह आपका क्या है 90 वाट अब यह 1.4 वोल्ट आया कैसे है ना 1.4 वोल्ट आया कैसे अगर उसकी बात की जाए तो आमने कल देखा था है ना यह तो इसका होगया होट में टेस्टिंग अब उससे पहले अगर आप इसका इंपिडेंस में टेस्टिंग लेते हो यह आईडी का वैल्यू कितना होता है तो वैल्यू आपको क्या आ रहा देख लो 400 के उपर है ना पॉश्टिव की वैल्यू कितनी आती है यह भी 400 से उपर और आईडी की वैल्यू चार्सव से उपर आएगी और यह ग्राउंड है तो विप कभी पाएगा है तो 400 से उपर मिल जाये तो मसलब क्या मेरी ट्रैक कनेक्टिविटी ओक है तो मेरा ट्रैक है आयो चिप तक क्यों यह पिन कहां गया है ट्रैक्ट आपका आयो चिप से कनेक्ट है यह मेरी कनेक्टिविटी प्रॉपर है आयो चिप तक मेरा गया है अब फिर जब हम हॉट में चेक करने के लिए जाएंगे है ना तो यहां पर मेरे को क्या मिलेगा वोल्टेज पे लेकिए आना आपको यह ना आरा यह 91 अब मेरे पास एक और है डीसिपिन उसको मैं यूज कर रहा हूं यहां पर यह है 240 वाट का यह भी मैंने लगाया है 240 वाट का डिसीपिन लगाया उसके हिसाब से यहाँ पर देखते voltage जो आ रहा है वो सही आ रहा है कि गलत आ रहा है देखें यहाँ पर लगाया है voltage बता रहा 2.9 volt उजे मेरे को सही मिलता है यह 2.9 के आसपा सही है यहाँ की voltage भी बढ़ता जाता है और जैसे से voltage काम होता जाएगा यहाँ का voltage भी काम होता जाएगा तो लेनवो का यही खंडा है अमचे लेनवो में आपको यही कीज़े तो यह मेरा डिसीपिन जो मैंने यूच किया 240 वाट का यह अलग से डिसीपिन होता है 240 वाट का यह इस टाइप का यह 240 वाट का टीसीपिन होता है तो यह मेरी क्या होगए डिसीपिन के लिए क्यों टेस्टिंग हो गई कि हाँ यह मेरा सही है यह आपर देखे 2 तरह का DCP ने मेरे पास यह 90 वाट है और यह 240 वाट का 240W के एसाब से मेरेको voltage दे रहा है, मतलब ए DC pin सही काम करते है, यह आपको अलग से market करते है, इसके image दिखा लेको, यह आपका ID pin है, हाँ, यह ID pin पे मैं आपको voltage चेक करवा रहा था, 90W के एसाब से 1.4 volt आ रहा है, और 240W के एसाब से 2.9 volt आ रहा है, अगर मैं जैसे से wattage में changes करूँगा, तो यहां का voltage भी क्या हो जाएगा, कम ज़्यादा होता रहेगा, अगर मन यह high wattage है तो voltage ज़्यादा, wattage कम है तो voltage कम, उसको भी हम अभी proof करेंगे, यह set है, यह set है, यह set है, लेकिन यह set ऐसे market में आता ने, 240W का है, तो मेरे पास है, यह अब इसकी combined team, जोरूं को काफी हो जाएगी, इसमें Lenovo वाला यह वाला जो है, यह वाला, यह 240W का है, यहीं पर एक site है, इसकी combined team, मत कितना बता रहा देखनू, 1295, तो यह वाला जो DCPन है न, यह DCPन मेरा उसमें काम कर जाएगा, अगर कोई gaming लागा, लेफटाप, 240W तक का आता है, तो उसमें मेरा काम कर जाएगा, हमिजगे ना?